नमस्कार, बहुत स्वागत आपका anaadi TV पर। मैं हूं आपके साथ पारुल। खबरों की शुरुआत करेंगे, बुलेटिन की शुरुआत करेंगे बड़ी खबरों के साथ और पांच बड़ी तस्वीरें आपको दिखा देते हैं जिन पर आज बात होगी। इजराइल और हमास की जंग का आज अठारहवां दिन है। पहले तस्वीर जो आप देख रहे हैं इजराइल से, इजराइल हमास युद्ध से, जहां अल जजीरा के मुताबिक सोमवार को गाजा में इजराइल के हमले हमलों में मारे गए लोगों की संख्या पांच हजार सत्तासी पहुंच गई है। पिछले चौबीस घंटे में गाजा से करीब चार सौ छत्तीस लोगों की जान गई। देर रात हमास ने दो इजरायली महिला बंधकों को रिहा भी किया। दूसरी तस्वीर उत्तर प्रदेश के सीएम योगी आदित्यनाथ दशहरे पर चार दिन के दौरे पर गोरखपुर पहुंचे। गोरखनाथ मंदिर में सीएम योगी दशहरा कुछ खास अंदाज में मनाएंगे। सीएम योगी आज विजयदशमी के दिन मुख्यमंत्री नहीं बल्कि दंडाधिकारी की भूमिका में होंगे। वहीं तीसरी तस्वीर जो आप देख रहे हैं वह राजधानी भोपाल से, जहां कन्या भोज के बहाने अगवा की गई दो बच्चियों को पुलिस ने बरामद कर लिया है। पुलिस ने दोनों बच्चियों को कोलार के इंग्लिश विला कॉलोनी से बरामद किया। पांच आरोपियों को भी गिरफ्तार किया गया है, जिनमें चार महिलाएं शामिल हैं। चौथी भोपाल की तस्वीर ही है, जहां विजयदशमी के अवसर पर राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ के कार्यकर्ताओं ने पथ संचलन किया। संघ के कार्यकर्ता संचलन में बड़ी संख्या में शामिल हुए। राजधानी में चौबीस कार्यक्रम किए जा रहे हैं। सभी इलाकों में पूजा के साथ साथ पथ संचलन किया गया। बैंड की धुन पर सभी एक साथ कदम मिलाते हुए पथ संचलन करते हुए नजर आए। पांचवी जो तस्वीर है, एमपी पब्लिक सर्विसेज कमीशन की तरफ से एमपी सिविल सर्विसेज परीक्षा के लिए रजिस्ट्रेशन की आखिरी तारीख बढ़ा दी गई है। अब अभ्यर्थी आठ नवंबर तक अप्लाई कर सकेंगे। अभ्यर्थी एमपीपीएससी की ऑफिशियल वेबसाइट पर जाकर रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं।